हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं maruti grand vitara का dominion edition के बारे में। कंपनी की ओर क्या कुछ खास, क्या कुछ बदलाव देखने को मिलेगा इस नई dominion edition में, सभी जानकारी मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से दूंगा। तो दोस्तों, जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन दबाना ना बोले ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मारुति की ओर से grandvitara dominion edition को भारतीय बाजार में लॉन्च कर दिया गया है। तो दोस्तों, मारुति की ओर से इस फेस्टिवल सीजन के दौरान Grand Vitara का dominion edition launch किया गया है। सबसे पहले बात करते हैं कि मारुति की ओर से इस grandvitara dominion edition में क्या एक्सेसरीज मिलने वाली है। तो दोस्तों, आपको इस dominion edition में साइड स्टेप, डोर वाइजर और फ्रंट और रियर स्किड प्लेट जैसे नए Exterior एक्सेसरीज देखने को मिलने वाली है। वहीं अगर बात करें इसके Interior के रूप में आपको डीमैट, सीट कवर और कुशन जैसी एक्सेसरीज दी जाएंगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके Features के बारे में। तो आपको इसमें 9 इंच टचस्क्रीन दिया गया है जो वायरलेस तरीके से एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले को सपोर्ट करता है। साथ ही साथ इस dominion edition में 4 स्पीकर वाला म्यूजिक सिस्टम, हवादार फ्रंट सीटें, पैनोरामिक सनरूफ और वायरलेस फोन चार्जर सपोर्ट मिलेगा। वहीं अगर दोस्तों पैसेंजर की सेफ्टी की बात करें तो इसमें 6 airbag, tyre pressure monitoring system, all wheel disc brake और चाइल्ड सीट माउंट जैसे Features मिलने वाले हैं। तो चलिए अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। तो दोस्तों, आपको इसमें माइल्ड हाइब्रिड और स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड इंजन का ऑप्शन मिलता है। ये तीन Engine Options में आती है जो कि दोस्तों 1.5 लीटर माइल्ड हाइब्रिड, 1.5 लीटर स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड और 1.5 लीटर पेट्रोल प्लस CNG वाला इंजन है। दोस्तों, इसका 1.5 लीटर माइल्ड हाइब्रिड इंजन 103 PS और 137 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। वहीं 1.5 लीटर स्ट्रांग हाइब्रिड वाला इंजन 116 PS और 122 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। वहीं अगर बात करें इसके पेट्रोल प्लस CNG वाले इंजन की तो आपको 88 PS और 121 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करके देगा। मैं आप लोगों को बता देता हूं, maruti grand vitara की भारतीय बाजार में Hyundai Creta, Kia Seltos, Toyota Hyryder, Skoda Kushaq और Volkswagen Taigun जैसी दूसरी कॉम्पैक्ट एसयूवी से टक्कर होंगी।
अब बात कर लेते हैं इसकी कीमत के बारे में तो Maruti Grand Vitara की एक्स शोरूम कीमत 11 लाख रुपए से लेकर 21 लाख रुपए तक होने वाली है। तो दोस्तों आप लोगों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।